आज हम नाक की दूर्बीन पधतित्वरा जांच कैसे करते हैं यह समझेंगे यह बहुत ही सा रप्रिक्रिया हैं इस जांच से पहले आपको लेटा कर आपके नाक में कुछ बुने दवाई की डाली जाएंगी कई बहर यह दवाई यह से ज्यादा भाद डालने की जुरत पर सकती है कुछ यह मरीज़ों में जांच के पहले नाक में अनिस्थिस्या वाली पट्टियां भी रखने की जुरत पर सकती है जब यह दवाई नाक में रख देते हैं तो इससे नाक में थोड़ा सा निस्ति से करक्ट आ जाता है और नाक में देखने के लिए जगह बन जाती है इसके बाद में एक नाक में जांच करने वाली धूर्बीन को प्योग किया जाता है घबराय नहीं इस एंडोस्पोप दूर्बीन से आने वाली रोशनी है यह गरम नहीं है इससे आपको कोई भी जलन नहीं होगी कोई चोप नहीं लगेगी बेखोई चिंदा नहीं करें आपकी नाक की दूर्बीन दौरा जांच आपको बिठा कर या लिटा कर की जा सकती है इस दूर्बीन को बहुत ही धीमे से आपके नाक के अंदर जाने दे जाएगा और आपके नाक के अंदर के जो भी भागे उसके जांच पी जाएँगे पहले हम नाक के दाहिने साइड में देखेंगे यह वेस्टिबूल दिख रहा है जिसमें की इसकिन और बाल होते हैं अब राइट इंफ्य टर्मिनेट देछ पा रहे हैं और राइट सर्फेस और जार जएसे और उन्दर जाएँगे तो हमें राइट साइट का एकजीला, राइट मिड़ बैके तरौ मेरे देख पा रहे हैं राइट साइड में स्पेस काफी कम है अब हम नाक के लेफ साइड में देख रहे हैं यह है लेफ नेजल केविटी हैं इसमें हम देख पा रहे हैं left surface naac के septum का और ये सामने अब जो दिख रहा है left infurer terminate है जैसे दूर्बीन को थोड़ा और अंदर ले जाएंगे तो left middle terminate दिख रहा है और उसके little side मे left middleahon थोड़ा दूर्बीन और अंदर जाने पर हमको macjury sinus की opening दिख रही है जिसको look मेकजरी साइनस ओपनिंग बोलते हैं, अब भी हम फिर से लेफ्ट मिडिल टर्मिनेट को देख पा रहे हैं, इसमें कुछ भी सीक्रिसंस या पॉलिप बगर नहीं दिख रहे हैं, दूर भी इनको हलका सा विड्रॉ करके बापिस से देखते हैं जब अंदर की ओर तो हम लेफ् मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें, थैंक यू